तो फ्रेंड्स, आज है लक्खी पूजा तो आप सबको लक्खी पूजा की ढेर सारी बधाई। तो यहाँ पे मैं खीर बना रही हूँ तो खीर की रेसिपी तो कॉमन है, मैंने शेयर नहीं किया, लेकिन किसी ब्लॉग में ज़रूर शेयर करूँगी कि मैं किस तरह से खीर बनाती हूँ। तो मैं यहाँ पे जो लक्ष्मी माता है, उनकी अष्टलक्ष्मी जो माता है, उन्हीं की मैं यहाँ पे पूजा कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने कलश बनाया है और यहाँ पे मैंने खीर बनाया है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो वाइट वाली मिठाई है, छेना मिठाई बोलते हैं, वो हम लोग ज़रूर लक्खी पूजा में यूज़ करते हैं। और दिया वगैरह जला के, अगरबत्ती जला के, और हम लोग जब भी लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं तो साथ में विष्णु भगवान की फ़ोटो ज़रूर लगाते हैं, क्योंकि कहते हैं ना कि बिना विष्णु के लक्ष्मी माता को पूर्ण नहीं माना जाता है। तो मैंने यहाँ पे बड़े बर्तन से खीर निकाल के छोटा बर्तन में डाल दिया था, क्योंकि हम लोग जिस बर्तन में बनाते हैं वो डायरेक्ट भगवान को उस बर्तन से नहीं चढ़ाते हैं, वो भले साइड में हम लोग रख देते हैं। और यहाँ पे मैंने तुलसी पत्ता वगैरह सब ले लिया, फ्रूट्स वगैरह जो भी सेब, केला, मौसमी फल जो भी होते हैं उस सीज़न के जो भी होते हैं, आप सबको आपको चढ़ाना होता है। इसमें धान चढ़ाया जाता है, जो नए वाले जो धान होते हैं वो चढ़ाया जाता है। तो मैंने पूजा कर लिया था, उसके बाद वो मुझे मिला था, उसको मैंने बाद में चढ़ाया था, क्योंकि हस्बैंड को आने में लेट हो गया था। और सारी पूजा करने के बाद लक्खी पूजा के दिन हम लोग चंदा की भी ज़रूर पूजा करते हैं। तो मैं यहाँ पे चंद्रमा की पूजा कर रही हूँ। बहुत जगह पे सिर्फ लक्खी पूजा ही करते हैं, चंद्रमा की नहीं करते हैं, बट हमारे यहाँ ज़रूर चंद्रमा की भी पूजा करते हैं। और जो मैंने खीर बनाई है वो मैं पूरी रात बाहर में रखूँगी। जो होता है चंद्रमा की जो रोशनी होती है उस पर पड़नी चाहिए, और जो रात भर शीत जो पड़ते हैं ना तो उसमें पड़ना चाहिए, इसलिए हम लोग रात भर खीर भी बाहर रखते हैं, इसलिए इसे शरद पूर्णिमा कहते हैं। तो ये यहाँ पे मैं चंदा मामा की चंदा मामा के लिए बच्चे चंदा मामा कहते हैं तो मेरे मुंह से निकल गया चंदा मामा। तो मैं यहाँ पे चंद्रमा की पूजा कर रही हूँ। और ये देखिए कितना प्यारा आज के दिन इतना प्यारा चंद्रमा लग रहा था ना, एकदम पूरा पूर्ण रूप आज इनका होता है, पूरी तरह से गोल। तो इतना अच्छा लग रहा था देखने में और काफ़ी ठंडा ठंडा फील हो रहा था। जब मैं छत पे गई थी तो काफ़ी वहाँ पे ठंडा ठंडा फील हो रहा था। और लक्खी पूजा बंगाली वगैरह जो होते हैं उनमें कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा देखती हूँ, ज़्यादा ये है इम्पोर्टेंस। हमारे यहाँ कुछ कुछ लोग करते हैं। तो बाद में हस्बैंड लाए थे धान, तो मैंने यहाँ पे धान भी चढ़ा लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपने न्यू वाले छत पे आ गई हूँ, जो हमारा गैरेज था ना उसी के ऊपर। तो किसी फ्रेंड्स ने कहा था कि आपने अपनी छत की ढलाई शेयर नहीं की, तो मैं किसी और वीडियो में उसको ज़रूर शेयर कर दूँगी। तो मैंने यहाँ पे खीर रख दिया है और ऊपर मैं आपको चांद दिखाती हूँ। तो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, एकदम पूर्ण रूप से इतना खूबसूरत लग रहा है।
ऐ चाँद तुझे तेरी।
और नीचे मैंने खीर रख दिया है, तो रात भर ये खीर ऐसे ही यहाँ पे रहेगा। और सामने में ही मेरा जो घर है, रूम है जो आप देख ही रहे जो मेरा लिविंग रूम है तो वहाँ से आराम से ये खीर भी दिखता रहेगा। और छत पे रखने से कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आराम से यहाँ पे खीर भी रहेगा, पूरी रात को मैं इसको रखूँगी और मॉर्निंग में मैं इसे उठा लूँगी।
Hello guys welcome back to my channel मैं हूँ सपना सिंह। और हाँ फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए bell icon को, ताकि मेरी हर नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके। तो फ़र्स्ट तो फ्रेंड्स आज है लक्ष्मी पूजा और मेरा लक्ष्मी पूजा हो गया। तो सोचा यहीं से आज ब्लॉग शुरू करूँ आप लोगों के साथ। तो आज बहुत कोई इसे लक्ष्मी पूजा करते हैं, बहुत कोई इसे lakkhii puja कहते हैं और हर स्टेट में इसे अलग अलग नाम दिया जाता है। तो आज पूर्णिमा की तिथि है तो मैंने पूजा वगैरह कर ली। आज हमारे यहाँ खीर बनता है और ये खीर रात भर चाँद के नीचे रखा रहेगा, मीन्स चाँद है तो उसकी रोशनी पड़नी चाहिए खीर में, तो इसको मैं जाके छत पे रख दूँगी और इसे शरद पूर्णिमा भी कहते हैं। तो मेरी पूजा वगैरह हो गई और फ्रेंड्स आज के दिन ज़रूर चाँद के नीचे उनकी रोशनी अपने बॉडी पे ज़रूर लगानी चाहिए। कहते हैं कि इससे रोग वगैरह जो भी आपको बीमारी है वो दूर हो जाती है, तो हमें ज़रूर करना चाहिए। और इसका क्या साइंटिफिक रीजन भी बहुत सारे हैं, तो आप गूगल कर लेना, आपको सब पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को ज़रूर <laughs> सब्सक्राइब कर देना है, बोल ही चुकी हूँ मैं, तो प्लीज कर देना। और अगर मेरा वीडियो किसी भी रीजन से पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर कर देना। Thank you.